अस्सलाम वालेकुम, it's your boy ANONMINATI। उम्मीद करता हूँ सब ठीक होंगे और सब अपने अपने घरों में महफूज होंगे। कोशिश करें घर रहें, घर से बाहर ना जाएं। आज मैं आपको बताने लगा हूँ Corona Virus के बारे में कि ये क्या भला है जिसने पूरी दुनिया को बंद कर दिया है और अपने चुंगल में ले लिया। बेसिकली Corona Virus जो है या COVID-19, COVID-19 जो है वो है चाइना ओरिएंटेड वायरस इन दिसंबर 19 में, 2019 में। अब ये corona बेसिकली जो अभी तक स-, जो रिसर्चर्स हैं उनको समझ आई है वो यही है कि ये मलेरिया और ट्यूबरक्लोसिस, जिसको आम ज़बान में टीबी कहते हैं, उसका एक फ्यूजन है। और ये वायरस जो है ये बेसिकली आपके गले पे सबसे पहले अफेक्ट करता है, जिससे रेशे में और आपका जो रेशा है, जो सलाइवा है, उसको रोक देता है और आपका जो गला है वो खुश्क हो जाता है। आप खांसते हैं इस वायरस के, मतलब जब ये वायरस आप पे अफेक्ट कर जाता है आप खांसते हैं, इसी वजह से खांसते हैं क्योंकि ये वायरस आपके गले में होता है और body automatically through air system इसको बाहर निकालने की कोशिश करते हैं, जो कि इस वायरस के स्प्रेड होने का एक वजह भी बनती है। इसलिए ज़्यादातर लोगों को, यानी कि सबको कहा गया है कि मास्क लगाएं ताकि अगर कोई खांसता है इस वायरस को अपने गले से निकालने के लिए तो वो किसी और को ट्रांसफ़र ना हो, क्योंकि ये वायरस या तो गले के थ्रू जाता है या नोज़ के थ्रू जाता है और ये दोनों चीज़ें सीधा गले के साथ अटैच होती हैं। सबसे बेहतरीन तरीका जो इस वायरस से बचने का वो यही है कि आप मास्क पहनें, सैनिटाइज़र यूज़ करें। अगर आपके पास सैनिटाइज़र नहीं है तो आप हाथों पे, मतलब अल्कोहलिक भी आपके पास कोई ऐसे प्रोडक्ट नहीं है या आपको नहीं मिल रही तो आप ग्लिसरीन का इस्तेमाल करें, हाथों पे ग्लिसरीन लगाएं। वो एक ऐसा एजेंट है जो आपकी स्किन को थोड़ा सा ना जलाता है, उसमें वो वायरस भी जल जाता है। और मेरी यही दुआ है कि सब सेफ़ रहें, अपने अपने घरों में रहें, मास्क पहनें। एन नाइन्टी फाइव बहुत एक्सपेंसिव हो गया, आप वो मत लें। नहीं हो और कुछ मिल रहा, कुछ भी नहीं मिल रहा, कपड़े वाला मास्क मत पहने, टिशू मास्क पहनें, ठीक है। घर में टिशू जो है वो यूज़ करें, ठीक है। बार बार हाथ धोएं और हाथ धोने के दौरान भी पानी ज़ाया ना हो उसका ख्याल रखें। और बस यही दुआ है कि जल्द से जल्द ये वायरस से हमारी जान छूटे। आगे रमज़ान शरीफ आ रहा है तो उम्मीद करता हूँ कि सब ठीक रहेंगे, सेफ रहेंगे और कुछ बेहतर अंदाज़ा होगा कि वायरस है क्या।